तो दोस्तों, आज हमारा क्वेश्चन है convert eight days into hours. हमें क्या कह रहा कि एट डेज को हमें कन्वर्ट करना है किसमें, hours में। अब हमें पहले एट डेज हमें पता होंगे वन डे में कितने hours होते हैं। तो अगर हम देखें वन डे, वन डे में कितने hours होते हैं, ट्वेंटी फोर होते हैं। भाई अब हमें पता है कि वन डे में ए-, कितने ट्वेंटी फोर hours होते हैं। तो एट डेज में कितने होंगे, तो एट इंटू ट्वेंटी फोर हो जाएंगे। तो एट फोर जा, अब मल्टीप्लाई कर दो, twenty four into eight, eight four जा कितना होता है, एट फोर जा थर्टी टू, एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन और three seventeen, eighteen, nineteen, one ninety two. तो क्या आ जाएगा, वन नाइन्टी टू hours हो जाएंगे। कितने हो जाएंगे, वन नाइन्टी टू hours. ठीक है, means one day equal to twenty four, तो एट में कितने हो जाएंगे, एट डे, एट डेज में कितने हो जाएंगे, eight days equal to one hundred ninety two hours. Okay, अब ये कह रहे हैं सेवनटीन डे इंटू आवर। अब सेवनटीन डे, तो अब हमें तो पता है ना कि वन डे में कितना होता, वन डे इक्वल टू कितना होता है, ट्वेंटी फोर hours होते हैं। ओके, तो सेवनटीन में कितने होंगे, तो इसको क्या मल्टीप्लाई कर देंगे, ट्वेंटी फोर इंटू सेवनटीन कर देंगे, क्योंकि वन डे इक्वल टू, तो सेवनटीन डेज इक्वल टू कितना हो जाएंगे, सेवनटीन डेज इक्वल टू, तो हमारा क्या आ जाएगा, ट्वेंटी फोर इंटू सेवनटीन हो जाएगा। तो कितना, सेवन फोर जा कितना होता, सेवन फोर जा twenty eight carry two, seven to जा फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, पहले कितनी cross four and two, one four जा फोर, वन टू जा टू, एट का एट, टेन, थ्री और वन फोर, कितना हो जाएंगे इक्वल टू में फोर हंड्रेड एट hours हो जाएंगे। कितने हो जाएंगे, फोर हंड्रेड एट hours. कितने डेज में, सेवनटीन डेज में। ओके, ऐसे हम हमें पूछा जा रहा है ten, ten hours into minutes. अब टेन hours को हमें मिनट्स में चेंज करना है, तो one hour equal to, one hour equal to कितना होता है, one hours, one hour equal to होता है सिक्सटी मिनट्स। कितने होते हैं, सिक्सटी मिनट्स। तो टेन में कितना होगा, तो ten, ten hours equal to ten into sixty, कितने हो जाएंगे, सिक्स हंड्रेड मिनट हो जाएंगे। कितने मिनट्स हो जाएंगे, six hundred minute. It mean ten hours equal to कितने, सिक्स हंड्रेड मिनट्स हो जाएंगे। ओके।